नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन, बहुत ही फेमस मेडिसिन, प्राय प्राय सभी इस मेडिसिन का नाम जानते हैं, जिसका नाम है दोस्तों आर्निका मोन्टाना। पुराने से पुराने दर्द को ठीक करने के लिए आर्निका मोन्टाना का यूज किया जाता है। यह जो मेडिसिन है एक्यूट कंडीशन में और क्रोनिक कंडीशन में दोनों कंडीशन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आर्निका मोन्टाना जो मेडिसिन है बड़ों में, बुजुर्गों में और बच्चों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आर्निका मेडिसिन का यूज पंद्रह प्रकार की ऐसी डिजीजें होती हैं, पंद्रह प्रकार की ऐसी बीमारी होती है, ऐसे लक्षण होते हैं जिसको ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। फर्स्ट स्टेज में ही इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। प्रायः प्रायः सभी व्यक्ति को यह जानकारी नहीं होती है कि हमारे शरीर में क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। यह मेडिसिन इतनी इफेक्टिव है कि हर घर में यह मेडिसिन होनी चाहिए। आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि हमारे शरीर में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करके रखें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे आर्निका मोन्टाना मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, क्रोनिक कंडीशन को हम बाद में समझेंगे, सबसे पहले हम एक्यूट कंडीशन को समझ लेते हैं कि एक्यूट कंडीशन में हमें क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, क्या डिसीज देखने को मिलेगी, तो हमें आर्निका मोन्टाना मेडिसिन का यूज करना चाहिए। सबसे पहले नंबर पे आर्निका मोन्टाना का वेलमार्क की नोट सिम्टम यह आता है इंजरी। यदि हमारी बॉडी में कभी भी चोट लगी है, वहां से ब्लड निकलने लगा है, खून आने लगा है, किसी भी पार्ट में हमारी बॉडी से वहां खून आ रहा है, तो हमें आर्निका मोन्टाना 1M पोटेंसी में यूज करनी है। रेगुलर कम से कम पांच से आठ दिन तक हम यूज करेंगे। चार बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज यूज करेंगे, वहां से ब्लड भी बंद हो जाएगा, वहां पे किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द आपको देखने को नहीं मिलेगा और आपकी जो इंजरी है वह आसानी से ठीक हो जाएगी। नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है, किसी व्यक्ति को कहीं चोट लग जाती है, मोच आ जाती है, तो वहां पे इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। आपने देखा होगा चोट लग गई है, बॉडी के किसी भी पार्ट में चोट लग गई है, वहां पे मोच आ गई है, सूजन आने लगी है, तो वहां पे आर्निका यूज करेंगे। उस कंडीशन में भी आपको आर्निका 1M पोटेंसी में यूज करनी है। पांच दिन तक रेगुलर आप चार बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज यूज करेंगे। यदि ज्यादा दर्द वहां पे है तो सुबह शाम भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है।
नेक्स्ट सिम्टम दोस्तों हमें यहाँ देखने को मिलता है, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति आपको आपने देखा होगा जिन्हें कभी भी बंदी चोट लगती है और वहां पे नीला और हरा पड़ जाता है, और कुछ व्यक्ति को आपने देखा होगा कि वहां वहां दाग छोड़ जाता है। तो उस कंडीशन में आर्निका मोन्टाना यूज करनी है 1 एम पोटेंसी में। सीधे डायरेक्ट 1 एम पोटेंसी में आप यूज करेंगे, 4 बूंद टंग डोज लेना है। किसी भी टाइम पे इस मेडिसिन का यूज किया जा सकता है। रेगुलर आपको 5 से 6 दिन तक इस मेडिसिन का यूज यदि आप करते हैं तो वहां पे जो दाग बन रहा है, हरा कलर का जो दाग बन रहा है, नीले कलर का जो दाग बन रहा है, वह बिल्कुल भी नहीं बनेगा और आपकी जो इंजरी है, आपकी जो मोच है, वह आसानी से ठीक हो जाएगी। इसकी क्रीम भी आती है दोस्तों, यदि आपको कहीं ज़्यादा दर्द है तो आर्निका की क्रीम भी आप यूज़ कर सकते हैं। यदि कहीं दाग आपको बन रहा है तो आर्निका की क्रीम वहां पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट बेलमार की नोट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें पूरे शरीर में कुचलने जैसा दर्द होता है, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा उन्हें मारा गया हो, पूरे शरीर में मसल्स में उनका बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द होता है, यहाँ तक कि इतना सीवियर दर्द होता है कि वह लेट नहीं पाते हैं, इतनी मसल्स उनकी दर्द होती है। तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए आर्निका मोन्टाना का यूज़ किया जाता है। वहाँ पे Arnica Montana 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, 4 बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज में आप यूज़ करेंगे। सुबह शाम सुबह शाम आपको यूज़ करना है, 25 डेज तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। इसके बाद मेडिसिन को आप बंद कर देना, आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है आसानी से पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों चलते हैं अब क्रोनिक कंडीशन की तरफ की क्रोनिक कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज हम किस तरह से कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर पे आता है दोस्तों गठुआ बाव, जिसे हम गाउट के नाम से जानते हैं। जिस व्यक्ति को गठुआ बाव की प्रॉब्लम्स है, बड़े बड़े बिग ज्वाइंट में हमेशा दर्द बना रहता है, स्मॉल ज्वाइंट में भी हमेशा दर्द बना रहता है, वहां पे अकड़न आपको देखने को मिलती है, वहां पे जकड़न आपको देखने को मिलती है, तो उस कंडीशन में हम आर्निका मोन्टाना का यूज करेंगे। 200 पोटेंसी में हमको यूज करना है, ना कि 30 में हम यूज करेंगे और ना ही 1 पोटेंसी में हम यूज करेंगे। डायरेक्ट हम 200 पोटेंसी में यूज करेंगे। चार डायरेक्ट टंग डोज आपको लेना है, 4 बूंद सुबह और 4 बूंद शाम को। खाना खाने के आधा घंटे पहले या खाली पेट भी इस मेडिसिन का यूज किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। रेगुलर आप जब तक आपको दर्द है तब तक आप इस मेडिसिन का यूज करें, 30 डेज तक या 40 डेज तक ज़्यादा से ज़्यादा इस मेडिसिन का यूज आप कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति को हमने देखा है कि उनके बिग ज्वाइंट में यानी कि बड़े ज्वाइंट में बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द होता है, जैसे घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उठने बैठने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, चलने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, जो घुटने होते हैं उनमें सूजन आ जाती है। तो आर्निका मोन्टाना की जो क्रीम आती है आप अपने घुटनों में लगाइए और Arnica Montana 200 पोटेंसी में यूज़ करिए, सुबह शाम सुबह शाम, ओनली फॉर 200 पोटेंसी में आपको यूज़ करना है। थोड़े से लंबे समय तक आप यदि यूज़ करते हैं तो घुटने का दर्द जो है, कमर का दर्द जो है, हाथ पैरों में जो हमेशा दर्द बना रहता है, जो पिंडलियों में हमेशा दर्द बना होता है, वह आसानी से आपका ठीक हो जाएगा। इतनी इफेक्टिव यह मेडिसिन है।
नेक्स्ट आता है दोस्तों अर्थराइटिस। अर्थराइटिस में यह आर एफ फैक्टर में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जो हमारे स्मॉल जॉइंट होते हैं, ये जो छोटे छोटे जॉइंट आपने देखा होगा, इसमें सूजन आ जाती है, इसमें रेडनेस आ जाती है और उसमें इस तरह से दर्द होता है। तो हालांकि उसमें रेस्टॉक्स और ब्रायोनिया का तो यूज किया ही जाता है, रूटा का उसमें यूज किया ही जाता है, साथ साथ यूज किया जाता है आर्निका मोन्टाना का। तो आर्निका मोन्टाना चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को यदि आप यूज करते हैं तो इनके जो अपने जो छोटे छोटे जो ज्वाइंट का दर्द है वह आसानी से पूरी तरह से ठीक हो जाता है। इतनी इफेक्टिव है आर्निका मोन्टाना। नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है, बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जिनका ऑपरेशन होता है, सर्जरी होती है और सर्जरी के बाद आपने देखा होगा कई महिलाओं को जब भी मौसम चेंजेस होता है तो उनके जो ऑपरेशन हुआ है वहां पे दर्द आपको महसूस होता है, टाँके जहां भी लगाए जाते हैं वहां पे दर्द महसूस होता है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। 200 पोटेंसी में यूज करेंगे, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को टंग डोज लेना है। इसके बाद मेडिसिन को आप बंद कर देंगे। फिर यदि अभी कभी आपको ऐसा दर्द महसूस होता है तब आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसका बेलमार की नोट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है, बहुत सारे ऐसे छोटे हमारे यहाँ बच्चे होते हैं जिनको बचपन में चोट लग जाती है, बचपन में कभी इंजरी हो जाती है और वह इंजरी, वह जो दर्द होता है, वह जब हम बुजुर्ग हो जाते हैं तब हमें वह दर्द परेशान करता है, तो उस कंडीशन में आर्निका मोन्टाना का यूज किया जाता है। Arnica Montana 30 में यूज करेंगे, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को टंग डोज हमें लेना है और लॉन्ग टाइम तक इस मेडिसिन का हम यूज कर सकते हैं, दो महीने तक हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। यदि कभी आपको जवानी में कभी चोट लगी है और वह दर्द आपको, आप बुजुर्ग हो गए हो गए हैं तब आपको यह दर्द परेशान कर रहा है, तब आप थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को। नेक्स्ट सिम्टम हमें यहाँ देखने को मिलता है, आंखों में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि जिस व्यक्ति की आंखें हमेशा लाल रहती है, आंखों में हवा लगने के कारण आंखें उनकी हमेशा लाल रहती है, तो उसमें यूफ्रेशिया का ड्रॉप डाला जाता है और साथ ही साथ आर्निका का यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को 200 पोटेंसी में यदि 15 दिन भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है तो जिन व्यक्ति की आंखें हमेशा लाल होती है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। उसमें जो हमेशा दर्द बना रहता है वह आसानी से ठीक हो जाता है। या कभी आपके आंखों में चोट लगी हो और आंखों में रेडनेस, कई पेशेंटों को हमने देखा है कि वहां पर रेडनेस के दाग हमेशा बन जाते हैं, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए आर्निका का यूज किया जाता है। नेक्स्ट सिम्टम हमें कान में देखने को मिलता है। जिन व्यक्ति को कान में कभी चोट लग गई है और कान में चोट लगने के कारण उन्हें यदि कम सुनाई देता है तो उस कंडीशन में आर्निका मोन्टाना का यूज किया जाता है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम यह है कि यदि आपको कभी भी चोट लगी है, पुराने से पुराना दर्द आपको परेशान कर रहा है और यह जो दर्द है, यह जो चोट है आपको बहुत पुरानी लगी हुई है और वह दर्द आपको परेशान कर रहा है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए आर्निका मोन्टाना मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं।
तो यहाँ जो भी सिम्टम्स मैंने आपको बताए हैं, इस तरह के सिम्टम्स आपकी बॉडी में प्रेजेंट है तो Arnica Montana आप यूज कर सकते हैं। मैंने पोटेंसी की जानकारी आपको दे दी है। एग्रावेशन और एमुलेशन की यदि हम बात करें तो इसका दर्द इतना ज़्यादा सीवियर होता है कि आप बिस्तर में लेटते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा सीवियर दर्द होता है और चलते फिरते रहते हैं तो आपको दर्द कम महसूस होता है। यह इसका एग्रावेशन और एमुलेशन हमें देखने को मिलता है। यदि दोस्तों आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो आप लाइव क्लिनिक में रात्रि नौ बजे आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं। यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द है, काफी लंबे समय से आप दर्द से परेशान हैं, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।